ओडिस्सा में चक्रवाती तूफान दाना ने कहरबर पा रखा है बंगाल की खाड़ी से उठा चक्रवाती तूफान दाना गुरुवार रात 12 बचकर 5 मिलेट पर ओडिस्सा के तट से 120 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से टकराया और सुबह करीब साड़े 8 बजे लैंडफॉल प्रोसेस का खत्म हुआ बता दे आपको की धीर धीर अब इसका असर कम हुआ है लेकिन कभी भी बढ़ सकता है दाना के असर से ओडिस्सा में लगतार बारिश हो रही है और साथ ही कई ऐसे इलाके होई ओडिस्सा के जहां पर बारिश रुखी नहीं रही है जिसमें कि भद्रक केंद्र पाड़ा में 30 सेंटिमीटर से भी जादा बारिश का अनुमान है मुख्यबंत्री मोहन चरण माजी ने कहा कि 5 लाग से भी जादा लोगों को रिलेफ कैंप में शिफ्ट किया गया है कई इलाकों में पेड उखडने की तस्वीर आई है गाडिया डैमेज हो गई है लेकिन आप एक चीज़ जरूर सोच रहे यह होंगे कि आखिर इस तूफान का नाम दाना क्यूं है ये दाना शब्द आया कहां से है तो आपको बताते हैं कि आखिर अर्थ क्या है इस तूफान के नाम का दाना नाम साओधी अरब ने दिया है इसका मतलब उदारता होता है अगर किसी आंधी की गती 62 किलोमीटर प्रती घंटे से ज्यादा होती है तो इसे एक विशेश नाम देना बहुत जरूरी होता है और यही तूफानी हवा अगर 137 किलोमीटर प्रती घंटे तक पहुँचती है या पार हो जाती है तो इसे चक्रवाती तूफान कहते है चक्रवात दाना को ये नाम साओधी अरब ने दिया दाना एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ है उदारता विश्व मौसम बिज्ञान संगठन के मताबिक दाना का नाम कतर ने सुझाव दिया था साल 2000 में WMO, ESCAP यानिकी World Metrological Organization United Nations Economics and Social Commission for Asia and Pacific के तहर चक्रवातों के नामकरण की प्रक्रिया शुरू हुई है शुरूराती दोर में केवल आठ देशों ने इस प्रक्रिया में भाग लिया था जिनके नाम बांगलादेश, भारत, मालदीव, मैनमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाइलैंड है हाला कि 2018 में पाँच और देश इरान, कतर, साउदी अरब, सयुकत अरब, अमिरात और यमन भी इस लिस्ट में शामिल हो गए है तो ये वो तमाम ऐसे देश हैं जो तूफानों के नाम रखते हैं एक बात और, देशों को चक्रवात का नाम तै करने के लिए कड़े नियमों का भी पालन करना होता है इस दौरान देशों को इस बात का ध्यान रखना होता है कि उनके द्वारा सुझाए गए जो नाम है वो किसी भी राजनेतिक, हस्ती, धार्मिक या किसी भी विवादस्पद प्रकृती की किसी भी चीज से जुड़ा या जुड़ी ना हो कॉलकता और भुगनेश्वर एरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन शुरू हो चुके हैं फिलाल इस तुफान के बाद कई सारे फ्लाइट्स कैंसल कर दिये गए थे कॉलकता से पहली फ्लाइट सुभा आट बच कर चालिस मिनट पर रबाना हुई तो रेलवे ने कहा कि कैंसल ट्रेनों को छोड़ दें तो ओडिश्या और पश्यम मंगाल जाने वारी बाकी ट्रेने शेड्यूल के हिसाब से ही चलेंगी इससे पहले भुवनेश्वर और कॉलकता एरपोर्ट पर गुरवार शाम पाँच बजे से शुकरवार सुभा के आठ बजे तक 300 फ्लाइट्स को कैंसल किया गया तो वहीं साउथ इस्ट रेलवे, इस्ट कोस्ट रेलवे, इस्टन रेलवे और साउथ इस्ट सेंच्रल रेलवे की 552 ट्रेने रद की गई और इश्टा के अलावा तूफान का असर पश्चिम बंगाल, आंदरप्रदीश, तमिलनाडू, बिहार, चत्तीजगर, जारखन इन तमाम ऐसे राज्यों में दिखाई दे रहा है पश्चिम बंगाल सरकार ने 83,000 लोगों को रिलीव कैप में पहुँचाया अब आप दाना तूफान की और दाना से जुड़ी ये आठ तस्वीर देखिए इन तस्वीरों में आप देखेंगे कि दाना तूफान ने किस कदर कहर बरपा रखा है कहीं पेड गिर गए हैं, तो कहीं पर हाइटाइट की इस्थिती बनी हुई है मुख्यमंत्री से पियम मोदी ने फोन पर बातचीत की है तो दूसरी तरफ वमता बनर जी ने कंट्रोल रूम में रहकर जाइजा लिया कि मौजुदा समय में तूफान की क्या इस्थिती है और इश्टा के हालात पर प्रधान मंत्री की नजर बनी हुई है प्रधान मंत्री मोदी ने फोन पर ओडिश्टा के मुख्यमंत्री मोहन चरण माजी से फोन पर बात की और हाल भी जाना कि ओडिश्टा के क्या हालात है साथी पीम ने ओडिश्या में चक्रवाद दाना से निपटने की तैयारियों को लेकर माजी से बाचीत की चर्चा की तो उधर ग्रह मंत्री अमित शाह ने भी CM माजी से बात की और ओडिश्या को मुश्किल हालात में हर संभव मदद का आश्वासन भी दिया है ओडिश्या ने National Disaster Relief Force और Fire Brigade की 288 टीमें तैनात करती हैं ओडिश्या सरकार की तरफ से तमाम जो विवस्थाएं हैं वो की गई हैं इसके अलावा आज बहुत सारे ऐसे दिसंस्था हैं जो बंद रहेंगे बता दे कि मुख्यमंत्री माजी ने High Level की Meeting भी बुलाई थी और तूफान से निपटने के लिए तमाम तैयारियों की समिक्षा भी की दाना का असर सिर्फ ओडिश्या में ही नहीं बलकि आसपास के राज्यों पर भी दिखाई दे रहा है जैसा कि हमने आपको बताया चलिए अब आपको एक बार फिर से बताते हैं कि कौन-कौन से वो राज्य है जहां पर इसका असर पढ़ रहा है सबसे पहले तो ओडिशा ही ओडिशा के 30 में से 14 तटिये जिलों में तूफान का व्यापक असर दिखा आयमडी ने 26 अक्टूबर तक अंगूल, नयागर, बालिश्वर, मयूर भंज, भद्रक, केंद्र पाड़ा, जगत सिंगपूर, केंदु जार, जाचपूर, कटक और धेंक नाल, खुर्दा, गंजम इन तमाम जिलों में पूरी में भी बहुत तेज बारिश की आशन का जता आई है, तैयारी के तौर पर NDRF के साथ साथ, ओडिशा की भी जो डिजास्टर टीमें हैं, ODRF, वो मौके पर मौझूद हैं, फाइर ब्रिकिट की कई गाडिया मौके पर मौझूद हैं, 6000 से जाधा राहत शिविर बनाए गए हैं, कई होटेल्स की जो बुकिंग कर रहे थे परेटक फिलाल उन्हें रोक दिया गया है, अब आपको बताते हैं कि पश्रिम मंगाल में इसका क्या असर दिखाई दे रहा है, पश्रिम मंगाल में पूर्प मेधनीपूर, दक्षिन 24 परगना और उत्तर 24 परगना में बहुत भारी बारिश हो रही है, कॉलकता, हाबडा, हुगली और जार ग्राम में भारी बारिश हो रही है, तयारी के तौर पर पश्रिम मंगाल के आठ जिलों, दक्षिन 24 परगना, उत्तर 24 परगना, पूरब मेधनीपूर, पश्रिम मेधनीपूर, जार ग्राम, बांकुरा, हुगली, हाबडा और कॉलकता में 23 से 26 अक्टूब शेतर में भारी बारिश के साथ 30 से 50 किलो मिटर प्रती घंडा के रफ्तार से हवाएं चली है, तयारी के तौर पर आंधर प्रदेश में NDRF की 9 टी में तैनात कर दी गई है, जारकन के अगर बात करें तो जारकन में भी इसका असर रज़र आ रहा है, यहां पर अलग-अलग इलाकों में जो है ववस्ताओं को दुरूस्त कर दिया गया है और साथी इसके दुमका, गिरिडी, गोड़ा, जामताडा में बारिश का नुमान जताया गया है, तयारी के तौर पर जारकन में NDRF की 9 टी में तैनात कर दी गई है, 36 गड़ में भी इसका अच्छा खासा असर नजर आएगा, मौसम विभाग ने गुरुवार को 8 जिलों के लिए यलो अलर्ट जारी किया, 27 अक्टूबर तक कहीं कहीं पर बोचारे पड़ सकती है, 25 और 26 अक्टूबर को 40 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से हवाय चल सकती है, तयारी के तौर पर 36 गड़ में भी NDR करेफ की एक टीम तैनात की गई है, बिहार में भी असर इसका दिखाई देगा, तो बिहार के भागलपूर, मांका, जमुई, मुंगेर, शेकपुरा, नालंदा, जहनाबाद, लखी सराय, नवाधा, गया, कटिहार, पुर्णिया, किशिन गंज में इसका अच्छा खासा अस कर दिखाई देगा, कई जिलों में 20-40 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफ्तार से हवा भी चल सकती है, आखिर में बात कर अगर तमिलनाडू की, तो यहां भी IMD ने दक्षिन भारत के तमिलनाडू और पूर्वी भारत के कुछ राज्यों में 5 दिन तक भारी बारिश की चेता चबी देखके हम लोग बोल सकते हैं, कितना तेज यहां पे टाइट्स हो रहे हैं, हेवी टाइट्स हो रहे हैं, जैसे प्रशाशन सदा ततपर है, यह कल से ही हम देख रहे थे, प्रशाशन की तैयारी थी, प्रशाशन की तैयारी है, और अभी जो तेज हावा चल रहे हैं, इसके साथ साथ वेदर अपडेट बोल रहे है कि दाना तूफान के करन उसका एफेक्ट लैंडफॉल तो हो चुका है लेकिन उसका एफेक्ट अभी तक रहेगा और इसलिए भारी बारिश होगी अभी तो तेज हवा चल रही है लेकिन उसके साथ साथ भारी बारिश भी शुर और वहाँ प्रशाशन की तरफ से माइकिंग किया जा रहा है कि ये जगा खाली किया जाए इसलिए प्रशाशन की तरफ से बैरिकेट किया गया है वो बैरिकेट के उस पार से टूरिस्ट लोग अगर कुछ दिखना चाहे तो दिख सकते हैं वो लोग बोल रहे हैं बार-बार क बाकी राज्यों में भी दिखा रहा है ऐसे में ये जानना बहुत जरूरी है कि जब तूफान आए तो आपको क्या करना है तो सबसे पहले तो घर से बेवजा आप बाहर बत निकल लिए और साथी टॉर्च मुंबत्ती जैसी चीज़े अपने पास जरूर रखिए इनका और आप चले जाए क्योंकि तूफान और भारी बारिश में इन चीजों के पास रहना किसी खत्रे से खाली नहीं है दाना कहां से आया दाना का नाम दाना कैसे पड़ा और ये तूफान चक्रवाती क्यों कहा जा रहा है ये हमने आपको बताया और लगातार तूफान से जु पारे साथ बने रही है